हेलो गाईस वेलकम बैक तू माई चानल आजके वीडियो में हम पढ़ेंगे पैंटिंग शिव एंड सथी यह पैंटिंग आपकी बैंगोल स्कूल की पैंटिंग है वैसे पैंटिंग लास्ट यह आपकी स्लिवर से कट हो चुकी थी लेकिन इस यह यह पैंटिंग दुबारा स तो आपको पता होगा सबसे पहले आपको लिखना होता है पेंटिंग के बारे में तो नेम किया इस पेंटिंग का शिवेंड सती के ननलाल बोल्स पेएड नाइंटिंग के बेंगोल स्कूल की पेंटिंग है उसे हं मीडियम बॉटर कलर से बनाइग के यह पेंटिंग लगोर्ण थे कर्टेशी कर्टेशी की नरिशे गयलरी ऑफ । नियु देली तो मतलब इस पैंटिंग और यहां पर रखा गया है अब करते हैं the description इस पैंटिंग का तो आप एप्रेस्टेशन पूच पूछा जा सकते हैं इस पैंटिंग करने हैं कि आपको कैसे लगती है अपको इस तरह से उसे एक्स्व्याइन कर देना है तो डिस्क्रिप्शन willst इस प्रेंट इस में क्या गता गया है यह आपको डिस्क्रिप्शन में लिखना होता है तो देखतें इन इस प्रेंटिंग लोड शीवा इस शोन सिटीड एंड क्या दिखाया गई लोड शीवा मतलब शिवजी भगवान दिखाया गई है बैठे हुए वो और उन्होंने माता सती को अपनी आम्स में पकड़ा हुए तो यह दिखाया गए इस पेंटिंग में हेर सती जैट तो यहां सती मृत दिखाया एक सर्कल दिखाया गए जिसमें से लाइट निकल रही है लाइट वाला सर्कल दिखाया गए शीवा के हैड पर जिससे क्या पते चल रहे है कि उन्हें गोड की तरह रिप्रेजेंट किया गया है एक्सप्रेशन सार वेरी गुड तो इस पेंटिंग में बोज़ाद एच्छ फोर ग्राउंड आर वेरी क्रेसिव उसका मंतलब क्या जो फोर्व डॉट का इफेक्ट दिखाया गया वह पुज़ाद अच्छा लग रहे है जो बैक्राउंड यसधी ऑन की जिफाया गया है कि सती सेटिंग मेंटेशन से करने शीवाजी मांघ्र पीजे ay सेक्रिफाइस कर दिया किसलिए अपनी हस्बेंट की सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए आगे दिखते हैं सती फादर दक्षा हूँ वोस अगेंस दियर मैरिज स्पोक अभी उसे वर्ट फोर शीवा इन ग्रेट पार्टी इसका मतलब क्या है यह जना तो शीवा सती है उनके हस्बैंट को पोधिक ने दक्षा तो दक्षा जो थे वह सती और शीव की मैरेज के खिलाफ थे थे तो उन्होंने क्या किया था मैं पर शीवाइज सेंस की स्थाधी हो गई ठी चिल्चा के अपने घर पे बहुत बढ़ी बाटी उन्हें बहुत जदा पूरा लगा था तो सती एंड़िट हर लाइफ थ्रू हर पावर्स बाइब बर्निंग हर बोड़ी थ्रू फायर इसका मतलब क्या है इसलिए सती ने क्या किया अपनी पूरी जिंदगी खतम कर दी अपने आपको आग लगा दी तो किसलिए किया था क्यों कि उनके फादर ने उनके हस्बेंट की डिस्प्रिस्पेक्ट की थी आगे देख लेते हैं इस पेंटिंग में शीवा ने सती को अपनी बाजों में पकड़ा हुए ही इस इन सेटिंग पोस में दिखाए गया है इट इस वन ओफ दा बेस पेंटिंग ओफ ननलाल बोस तो यह है पर मतलब शेफ के हैड पर दिखाया गया एकस्प्रेशन वह जद अच्छे दिखाया गये पेंटिंग ब्राउट निश मोनोटोन की दिखाए गई है आपको पदा जभी पर एक पेंटिंग करते हैं आपको कलर्स के बारे में एकस्प्रेशन बैग्राउंड इसकी क्योंकि उनके फादर ने शीव को डिस्रिस्पेक्ट किया था और यही आपको इस पेंटिंग में लिखना तो लास्ट में आपको लिख देने के पेंडिंग बहुत जादा सुन्दर है तो मैं होप करते हूं आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज इस वीडियो के लाइक कर दीजिए और में चैन को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बैल आइकन को भी क्लिक करें ताके मेरी आने वरी सभी वीडियो की नॉटिफिकेशन्स आपको मिल जाए और आप मुझे इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं लेटेस अप